नमस्कार साथियों एवं प्रिय छात्रों, आपके द्वारा दीक्षा पोर्टल पर जो SCERT UTTARAKHAND द्वारा ज्ञानांकुरण प्रोग्राम चलाया जा रहा है, उससे संबंधित जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया थी काफ़ी छात्रों द्वारा कर ली गई है और काफ़ी छात्रों द्वारा उसमें असमर्थता जताई गई है। उनका कहना है कि अभी भी उन्हें दिक्कत हो रही है, जो दीक्षा पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो थोड़ा सा उन्हें जटिल लग रही है। तो एक बार पुनः मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ। बहुत आसान है। एक छात्र का जो रजिस्ट्रेशन है या पंजीकरण है वो मैंने दीक्षा पोर्टल पर अपने विद्यालय में किया, उसी को मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो सर्वप्रथम आपको जो गूगल प्ले स्टोर होता है उस पर जाना है। क्लिक करने के पश्चात जो सर्च बार होता है, यानी कि सबसे ऊपर सर्च बार होता है, उसमें आप दीक्षा टाइप करना है, यानी कि सिंपली आप वहाँ पर दीक्षा टाइप करेंगे। तो जैसे आप दीक्षा टाइप करेंगे, जैसे आप देख सकते हैं मैंने पहले से दीक्षा पोर्टल ऐप को डाउनलोड किया है या इंस्टॉल किया है, तो ऑलरेडी ऑप्शन है, यहाँ पर आपको दीक्षा लिखना है। तो यहाँ पर दीक्षा पोर्टल ऐप या दीक्षा प्लेटफॉर्म करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप ऑप्शन पर क्लिक करेंगे या सर्च करेंगे, उसके पश्चात इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा। इंस्टॉल के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और उसके पश्चात जैसी भी आपकी नेट की स्पीड होगी उस हिसाब से जो Diksha platform for school education app है वो आपके मोबाइल यानी एंड्रॉयड फ़ोन में डाउनलोड होने लग जाएगा या इंस्टॉल होगा। तो सबसे पहले ये जो प्रक्रिया है ये आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पर भी कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो छात्र है वो मोबाइल के द्वारा ही इस एप्लीकेशन को प्रयोग करना चाहेंगे, इसलिए मैं इसे मोबाइल पे बता रहा हूँ। तो ये ओपन का ऑप्शन आता है जिस पे आप क्लिक करेंगे तो दीक्षा जो ऐप है यानी दीक्षा पोर्टल का जो ऐप है वो खुलेगा। यहाँ पे आपके पास लैंग्वेज के बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो यहाँ पर आप हिंदी या इंग्लिश चूज कर लीजिए। यहाँ पर आप इंग्लिश रखें तो बेटर है, हिंदी भी रखना चाहे तो रख सकते हैं। ये जो ऐप है उसकी लैंग्वेज दी है। इसके पश्चात आपका जो रोल होगा, यानी कि आप टीचर हैं, स्टूडेंट हैं, अदर्स हैं, पेरेंट्स हैं, तो यहाँ पर हमने स्टूडेंट सेलेक्ट किया है। उसके पश्चात इस तरीके से एक जो पेज है वो ओपन हो जाता है। इसमें आप नीचे देखेंगे सेलेक्ट बोर्ड का ऑप्शन है, उस पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ हमारे पास जितने भी भारतवर्ष में बोर्ड एग्ज़ाम हैं या जितने भी राज्य हैं उनसे रिलेटेड बोर्ड जो है ऑप्शन खुल जाते हैं। तो लास्ट में उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड का ऑप्शन रहता है, तो यहाँ पर मैंने उत्तराखंड को सिलेक्ट किया, उसके बाद उसे क्लिक कर लिया।
इसके पश्चात मीडियम, यहाँ पर पढ़ाई का मीडियम है, यानी कि आप कौन से मीडियम में पढ़ाई करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर मैंने हिंदी कर लिया है। इसके पश्चात जो भी आपकी क्लास होगी उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर लगभग सभी क्लास के ऑप्शन आपके पास उपलब्ध हैं। क्लास फर्स्ट से लेकर और ट्वेल्थ तक के ऑप्शन उपलब्ध होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिफ्थ का ऑप्शन है, सिक्स का है, फोर्थ का है, सेवन्थ का है, एट्थ का है, टेंथ का है। जिस स्टूडेंट का मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन दीक्षा ऐप पे कर रहा हूँ वो नाइन्थ में पढ़ता है, तो यहाँ पर मैं नाइन्थ के साथ जाऊँगा, यानी नाइन्थ को सिलेक्ट करूँगा। तो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसके पश्चात आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के पश्चात कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा जिस पर आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के पश्चात दीक्षा ऐप ओपन हो जाएगा और कुछ इस तरीके का जो पेज है वो आपको दिखेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर हिंदी मीडियम लिखा हुआ है। ये एक मैसेज आता है, इसे आप कट कर दीजिए। उसके नीचे क्लास नाइन्थ ब्लू कलर में है, यानी कि ये हमारी जो हमने सेलेक्ट किया है वो प्रेफरेंस है। सबसे पहला आप अगर देखें तो प्रोफाइल का साइन है, ये यहाँ पर सिंबल बना हुआ है, तो इस सिंबल पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहला सिंबल है, यानी कि जो राइट साइड में है, तो इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ऊपर गेस्ट फर्स्ट लिखा हुआ है और बाकी लिखा हुआ है स्टूडेंट लिखा हुआ है, बोर्ड लिखा हुआ है, क्लास लिखा हुआ है। अभी सब्जेक्ट का ऑप्शन ये हमसे भरवाएगा। डिस्ट्रिक्ट भी इसमें ऑटो आ गया है, चमोली आया है, स्टेट उत्तराखंड आया है। तो यहाँ पर हम इस ऑप्शन को भी अभी चेंज कर सकते हैं, यानी कि जो गेस्ट वाला ऑप्शन है इसे हम क्लिक करेंगे। आप ऑलरेडी देख सकते हैं सबके पीछे पेंसिल जैसा साइन था, तो हमने उस पर सेलेक्ट मतलब क्लिक किया। क्लिक करने के पश्चात इस तरीके से आ जाता है। अब आपको जहाँ पर नेम है उस ऑप्शन में गेस्ट है, गेस्ट पर आपको क्लिक करना है। उसके पश्चात इसको आप कट कर दीजिए। जैसे आप कट करेंगे उसके पश्चात जो भी आपका नाम है, तो यहाँ पर जो स्टूडेंट है इसका नाम अभय है, अभय चंद्र है, तो यहाँ पर मैं अभय चंद्र लिखने वाला हूँ। इसी तरीके से जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दीक्षा ऐप पर आपको डालनी है वो सारी मांगी जाएगी। अभी हम रजिस्ट्रेशन तक नहीं पहुँचे हैं।
तो इसके पश्चात आप देख सकते हैं यहाँ पर सब्जेक्ट का ऑप्शन भी है, क्लास का ऑप्शन है, स्टेट बोर्ड ये ऑलरेडी हमने पहले ही भर दिया था। तो यहाँ पर जो गेस्ट वाला ऑप्शन था उसमें हमने अब जो छात्र है उसका नाम भर दिया है। इसके साथ यहाँ पर सब्जेक्ट कुछ भी आप लिख सकते हैं, क्योंकि नाइन्थ क्लास में बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं। तो यहाँ पर पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट का नाम आपको देना है, कोई भी दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे साइंस लिख लिया है और इसको सबमिट कर दिया है। उसके पश्चात आप देख सकते हैं सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप सेव कर देंगे तो ये सक्सेसफुली हो चुका है। अब आप देखेंगे जो प्रोफाइल है उसमें अभय चंद्र छात्र का नाम आ चुका है। इसके पश्चात जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है वो कैसे करनी है वो मैं आपको आ, समझाता हूँ। बहुत इजी है। यहाँ पर जो ये आइकन बना है इस पर क्लिक करना है। UTTARAKHAND बोर्ड के लिए या जो ज्ञानांकुरण कार्यक्रम चल रहा है उसके जो कोर्सेज़ हैं उनके नाम यहाँ पर आ चुके हैं। साइंस के नाम आए हैं हिंदी इंग्लिश में, ऐसे ही मैथ्स के नाम आए हैं। तो यहाँ पर हमने जो विज्ञान है उसका अध्याय फर्स्ट पे क्लिक किया, उसके पश्चात ज्वाइन कोर्स करके ऑप्शन आया। ज्वाइन कोर्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के पश्चात हमारे पास इस तरीके का पेज ओपन हो जाता है जिसमें लॉगिन विद दीक्षा है, अर्थात जिनकी आईडी पहले से बनी है वो इस ऑप्शन पे जाएंगे। यहाँ पर हम चूज करेंगे रजिस्टर हेयर वाला ऑप्शन। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करने के पश्चात यहाँ पर पेज ओपन हो जाएगा। नेट की स्पीड धीमी थी इसलिए थोड़ा सा पेज ओपन होने में टाइम लग रहा है। अब आप देखेंगे इस तरीके का पेज ओपन होता है। सबसे पहले है सेलेक्ट ईयर ऑफ बर्थ, यानी कि जिस ईयर में, जिस साल में आपका जन्म हुआ है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो जो छात्र है उसका जो बर्थ ईयर होगा उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो छात्र का बर्थ ईयर है वो सेलेक्ट करना है। इसको आप स्क्रॉल करेंगे ऊपर नीचे जहाँ भी आपको एज दिखेगी। तो यहाँ पे जो हमारा छात्र इसकी 2009 की बर्थ ईयर है तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया है। एक बार फिर से यहाँ पर नाम का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि हमें दोबारा यहाँ पर नाम जो है बच्चे का फिल करना है। यानी कि जो रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया, आप ध्यान दें, जो रजिस्ट्रेशन करने की प्रक्रिया है दीक्षा ऐप पर वो अब प्रारंभ हुई है। जब हमने ज्वाइन कोर्स पर क्लिक किया उसके पश्चात लॉगिन का ऑप्शन आया था, उसके पश्चात हमने रजिस्टर हेयर ऑप्शन चूज किया था और उसके पश्चात ये प्रोसेस चल रही है। यहाँ पर दो ऑप्शन रजिस्ट्रेशन के लिए है। पहला ऑप्शन मोबाइल नंबर है, दूसरा ऑप्शन ईमेल एड्रेस है। तो यहाँ पर अगर छात्र की ईमेल है तो बढ़िया है, अदरवाइज़ मोबाइल ऑप्शन आप चूज कीजिए। एक और समस्या आपके सामने आ सकती है, एक ही परिवार के यदि एक या दो स्टूडेंट हैं तो एक नंबर होने पर एक ही छात्र का रजिस्ट्रेशन होगा, यानी कि एक नंबर से एक ही छात्र का रजिस्ट्रेशन होना संभव है। तो कोशिश कीजिए कि जो ईमेल आईडी है वो सभी बना लीजिए, क्योंकि भविष्य में ईमेल जो आईडी है उसकी आवश्यकता होगी, बहुत सारे फॉर्म आपको फिलअप करने होंगे। तो आप ईमेल आईडी भी बनाएं, फिर आप कितने भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैंने जो छात्र है उसका मोबाइल नंबर लिया है। पासवर्ड आपको खुद से डिसाइड करना है कौन सा आप लिखना चाहते हैं। कोशिश करें जो पासवर्ड है उसे पहले एक कॉपी में बना लें, यानी कि लिख के रख लें कि मैं ये पासवर्ड बनाने वाला हूँ, ताकि भविष्य में जब भी उसकी आवश्यकता पड़ेगी आपके पास सेव रहेगा। तो यहाँ पर पासवर्ड बनाते वक्त भी ध्यान रखना है, एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, कुछ स्मॉल लेटर होने चाहिए, कुछ न्यूमेरिकल यानी कि अंक होने चाहिए वन टू थ्री फोर इस तरीके से, और कुछ स्पेशल करेक्टर होने चाहिए जैसे हैज़ हो गया, एट द रेट हो गया। और ये दो बार आपको सही सही टाइप करना है। तो यहाँ पे मैंने पासवर्ड दोनों बार लिख लिए हैं। उसके पश्चात जो दीक्षा की टर्म एंड कंडीशन है वो आपको एक्सेप्ट करनी है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। और फिर रजिस्टर हेयर जो रजिस्टर लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के पश्चात जो मोबाइल नंबर आपने दिया है, यदि आपने सही सही दिया है तो यहाँ पर आपको जो ओ टी पी है वो प्राप्त हो जाएगी। तो छात्र के मोबाइल नंबर पर जो ओ टी पी आई थी उसे मैं यहाँ पर फिलअप कर रहा हूँ और आप देख सकते हैं एट थ्री प्राप्त हुई है। बाकी की जो और डिजिट हैं वो भी मैं यहाँ पे लिखूँगा, एट सिक्स और वन फाइव। तो ये ओ टी पी हमें प्राप्त हुई थी। इसके पश्चात सबमिट का ऑप्शन है, यदि नहीं प्राप्त होती है तो आप रिसेंट ओ टी पी पर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ओ टी पी को जो है सबमिट कर दिया है। नेट की स्पीड धीमी है, टाइम लग रहा है। तो इसके पश्चात जैसे ही ओ टी पी सक्सेस होती है, इस तरीके का पेज आपके पास ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर या जो ईमेल एड्रेस है वो डालना है। तो हमने मोबाइल नंबर से रजिस्टर किया है, तो यहाँ पर हम एक बार फिर से वही मोबाइल नंबर डालेंगे जो कि रजिस्ट्रेशन करने के लिए हमने प्रयोग किया था। उसके पश्चात पासवर्ड, तो पासवर्ड के लिए मैं पहले ही आपको कह चुका हूँ कि आपको पासवर्ड कहीं पर लिख के रखना है कि आपने कौन सा कैपिटल लेटर यूज़ किया है, कौन से स्मॉल लेटर यूज़ किए हैं, कौन से न्यूमेरिकल नंबर्स आपने लिए हैं और कौन से स्पेशल करेक्टर लिए हैं। तो वो कॉम्बिनेशन आप पासवर्ड का लिख के रखें ताकि भविष्य में आपको दिक्कत ना हो। अब आपको अपना पासवर्ड केयरफुली इसमें एंटर करना है, यानी कि जो कॉम्बिनेशन है उसी क्रम में यहाँ पर एंटर करना है। एंटर करने के पश्चात जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के पश्चात जो पासवर्ड है उसको सेव करने का ऑप्शन आपसे पूछा जाता है, तो आप सेव भी कर सकते हैं या छोड़ सकते हैं। उसके पश्चात वही पेज ओपन हो सकता है या कभी-कभी ये बैक हो जाता है, जैसे इस केस में ये बैक हो चुका है। तो सबसे पहले आप प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करके ये देखें कि आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है या नहीं हो चुका है। तो आप देखें अभय चंद्र जो है उनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, सबसे ऊपर नाम है, उसके नीचे अभय चंद्र की जो आईडी है वो दे दी गई है और शेयर का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया है। तो यदि आप शेयर करना चाहें आप कहीं भी इसको भविष्य के लिए ताकि आपको याद रख रहे, तो वो भी यहाँ पर ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसके अलावा कभी-कभी यहाँ पर समस्या आ जाती है, जो ऑप्शन है, जो कोर्स हैं वो आपको प्रॉपरली नहीं दिखते हैं, तो उसके बारे में भी मैं आपको समझाऊंगा। लेकिन अभी देखते हैं कि अगर हमारे सामने समस्या आ गई तो हम किस तरीके से इसको मतलब सही कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक किया, ये फिर से मुझे जो कंटेंट प्रेफरेंस है उस पर लेके चला गया, यानी कि आ, क्या करना है। तो कभी भी दीक्षा में अगर ये समस्या आती है तो जो जो ऑप्शन आपसे पूछे जाते हैं, जैसे आपने स्टार्टिंग में उनको भरा हुआ है उसी तरीके से आप भरें और बिल्कुल भी घबराएं नहीं कि ये ख़राब हो गया या कुछ भी। अब इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। रजिस्ट्रेशन एक बार हो जाए तो कोई भी समस्या नहीं होगी। तो यहाँ पे ऑप्शन है, छात्र का जो नाम है उसका ऑप्शन है, स्टूडेंट है, स्टेट नेम है या डिस्ट्रिक्ट नेम है या क्लस्टर नेम है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे पूछी जा रही हैं। वो तमाम चीज़ें मैं यहाँ पे फिलअप कर रहा हूँ। यहाँ पे जो स्कूल का नाम है वो भी पूछा जा रहा है, वो भी मैं फिलअप कर रहा हूँ। और उसके बाद सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट पे मैंने क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के पश्चात जो हमारी प्रेफरेंस है या जो हमारी आईडी में चेंजेस होने थे वो हो चुके हैं। अभी भी यहाँ पर हमें वो कोर्स नहीं दिखाई दे रहे हैं जिनको हमने पूरा करना है। तो इसके लिए दो तरीके हैं। अगर आप सीधे कोर्स पे जाएं तब भी आपको कोर्स प्राप्त हो सकते हैं। अदरवाइज़ जो link SCERT Dehradun द्वारा विभिन्न ग्रुपों में सेंड किए जाते हैं, उन ग्रुप में जो लिंक दिए जाते हैं उन लिंक पर जैसे ही आप क्लिक, क्लिक करते हैं जो ऑप्शन होता है वो खुल जाता है। यदि इससे भी काम न चले तो जो आपका दीक्षा ऐप है उसको आप एग्ज़िट करें, यानी कि उससे बाहर निकल जाएं और दोबारा उसको ओपन करें, तो उसके पश्चात आपको कुछ सफलता मिल सकती है। तो ऐसे यहाँ पे भी प्रॉब्लम आई है, आपके लिए भी अच्छा है कि आप सीख जाएंगे। तो मैंने दीक्षा ऐप को क्लोज़ किया, एग्ज़िट किया वहाँ से और फिर यहाँ पे दोबारा दीक्षा ऐप को ओपन कर लिया है। देखिए जैसे ओपन किया यहाँ पे फिर से जो है welcome to दीक्षा ऐप आया और फिर से मुझसे ऑप्शन पूछे जा रहे हैं, आप टीचर हैं, स्टूडेंट हैं, पेरेंट्स हैं या कोई ऑफिशियल्स हैं। तो मैं यहाँ पे फिर से एज ए स्टूडेंट अपने आप को दूंगा क्योंकि अभय चंद्र था जिनका मैंने अभी रजिस्ट्रेशन किया है। तो यहाँ पे स्टूडेंट पे मैंने क्लिक किया है और इसको मैं फिर कंटिन्यू करूँगा। कंटिन्यू करने के पश्चात फिर से वही ऑप्शन आ रहे हैं, बोर्ड है, मीडियम है और क्लास है, इनको भी मैं उसी तरीके से फिल करूँगा। तो यहाँ पे आप ध्यान रखें कि आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, ये पूछ रहा है ऑप्शन तो आपको भरने हैं। तो ये जब समस्या मेरे सामने आई तो मैंने इसको कंटिन्यू रखा ताकि आप लोगों के सामने भी यदि ये समस्या आती है तो आप इसी तरीके से इसको दोबारा से फिलअप कर दें। तो सारी इन्फॉर्मेशन दोबारा मांगी जा रही है। अब देखेंगे इसके बाद होता क्या है। क्लास का ऑप्शन मांगा गया है, मीडियम मांगा गया है, बोर्ड मांगा गया है, यानी कि वही प्रोसेस दोबारा हुई है। तो देखें क्या-क्या यहाँ पे होता है। मैंने फिर से नाइन्थ क्लास भर दी है और उसके बाद इसको मैं सेव कर रहा हूँ। सेव करने के पश्चात ये सक्सेसफुली हो चुका है। अब देखिए ऑटो फिल हो चुका है, ब्लॉक का नाम आ चुका है, डिस्ट्रिक्ट का नाम आ गया है, क्लस्टर का नाम आ गया है, स्कूल का आ गया है। इसको भी मैंने सबमिट कर दिया है। सबमिट करने के पश्चात इस तरीके से फिर से सक्सेसफुली जो डाटा है वो सेव हो चुका है और अब हमारे पास फिर से ऑप्शन ये है। एक बार पुनः देखते हैं कि जो आ, हमारे पास कोर्सेज़ हैं वो अब ओपन होते हैं या नहीं। तो यहाँ पर जो कोर्सेज़ का साइन है उस पर मैं गया, क्लिक किया तो आप देख सकते हैं फिर से वो जो चार कोर्सेज़ थे उनके आइकन और उनके नाम हमारे सामने आ चुके हैं। फिर से मैंने कोर्स पे क्लिक किया, अब ज्वाइन कोर्स का ऑप्शन आया है, इस पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के पश्चात आप कोर्स में ज्वाइन हो जाएंगे, यानी कि अब स्टार्टिंग होती है। तो यहाँ पे लिखा है स्टार्ट लर्निंग, यानी कि अब आप पढ़ना प्रारंभ करें या सीखना प्रारंभ करें। इस पर मैंने क्लिक किया, फिर से ऑप्शन आता है, इस ऑप्शन पे भी आप स्टार्ट लर्निंग करेंगे और उसके पश्चात देखिए किस तरीके से जो आपका कंटेंट है दीक्षा ऐप पर वह ओपन हो जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो कंटेंट है वो ओपन हो गया है। जो वीडियो है, सबसे पहले वीडियो दिया गया था, वो वीडियो अब चलने लग गया है। तो इस वीडियो में जो साउंड है वो भी मैं आपको सुनाने की कोशिश करूँगा।
अध्ययन करेंगे। अपने आसपास की वस्तुओं को गौर से देखिए, आपको क्या नजर आता है? जी हाँ, हमारे आसपास विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ हैं जिनके आकार, आकृति और बनावट अलग-अलग हैं।
तो यहाँ पर जो वीडियो है वो पूरी आ, मैं नहीं चला रहा हूँ।
पंच तत्व के नाम से
तो यहाँ पे देखिए उसके पश्चात फिर आप बैक आएंगे तो और ऑप्शन पे भी आप डायरेक्ट जा सकते हैं। कोशिश कीजिए पहले जो वीडियो है उसको अच्छे तरीके से देख लीजिए, उसमें जितनी बातें बताई जाती हैं उनको समझ लीजिए। आपको यदि लगता है कुछ नोट करना चाहिए तो उसे आप नोट करके भी रख सकते हैं।
आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने पदार्थ क्या होते हैं और उनके गुण धर्मों के बारे में।
इसके पश्चात जो अन्य ऑप्शन हैं उन पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है यानी कि प्रश्न उत्तर भी पूछे जा सकते हैं या अन्य चीज़ें भी पूछी जा सकती हैं। यहाँ पर जो कंटेंट है उसे मैं आगे पीछे करके चला रहा हूँ ताकि आपको अलग-अलग चीज़ें बता सकूँ। तो यहाँ पे एक और जो कंटेंट का मतलब जो दिया हुआ था ऑप्शन उसको मैंने क्लिक किया है, जहाँ पे पदार्थ की अवस्थाएँ हैं उससे रिलेटेड शायद क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं। तो ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे यहाँ पे पूछा गया है निम्नलिखित में कौन सी अवस्थाएं स्पंज, रस, गुब्बारे में वायु, ऐसे कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। तो आपको बताना है वो ठोस है, द्रव है, गैस है, क्या है। तो आपको जो ऑप्शन सही लगता है, जो अभी तक आपने पढ़ा हुआ है, उसके आधार पे आपको यहाँ पे आंसर करना है। और जब आंसर करेंगे और जो नेक्स्ट का यानी कि जो एरो का साइन बना है आगे की तरफ, उस एरो के साइन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपका जो उत्तर होगा वो सही है या गलत है उसका भी आपको यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। अगर गलत होता है तो ट्राई अगेन का ऑप्शन आपको मिलेगा। दोनों प्रकार से मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे जो मेरा आंसर था वो बिल्कुल सही है, तो इसने यहाँ पे सही कह दिया है। और फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब मैं एक प्रश्न आपको गलत करके दिखाऊंगा जिसमें ट्राई अगेन का ऑप्शन आता है और उसको भी आप दोबारा कर सकते हैं, समझ सकते हैं और उसके पश्चात आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब मैं गलत वाले ऑप्शन को चूज़ करूँगा। इसके पश्चात ट्राई अगेन का ऑप्शन मिल जाता है, उसके बाद फिर आप अपने आंसर को सही कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप दीक्षा ऐप पर अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं और जो उसके कोर्सेज़ हैं उनमें अपने आप को ज्वाइन करवा सकते हैं। आगे एक वीडियो में जो कोर्स है उसको कंप्लीट कैसे किया जाता है और उसमें जो सर्टिफिकेट है उसे कैसे प्राप्त किया जाता है उस पर भी लेके आऊँगा, ताकि हमारे जो छोटे छात्र हैं, कक्षा छः में पढ़ रहे हैं, सात में पढ़ रहे हैं या उससे भी छोटी क्लासेस में हैं, उन्हें भी आसानी रहे और वो भी आसानी के साथ इसको सीख भी सकें और इसमें जितने भी कंटेंट दिए गए हैं उनका फ़ायदा ले सकें। तब तक आप रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है उसे पूर्ण कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।